एब सेटेंदें तेलिर्स के नीचे प्रेजर्च होता है यह संतर बाइब कि सरीयदें Gretchen जो है यह control होती है TSH ठीक है और STH और हैं कि इस अधि और इंक्रीशन है वह इंक्रीश होती है डियूरिंग rapid development sexual maturation stress condition में इनकि जो सिक्रीशन है वह इंक्रीज होती है अब role क्या है T3 और T4 का कि यह कुछ करते हैं BAMR BMR मतलए बेसल metabolic rate को इंक्रीज करते हैं ठीक है जिसमें ब्रेकडाउन होता है गुलुकोस का ठीक है इंक्रीज होता है प्रोड्यूज प्रोड़क्शन होती है वो भी इंक्रीज होती है जिनरेट करते हैं बॉड़ी हीट को अब यह बोथ जो है वो वर्क करते हैं ग्रोथ हर्मोन के साथ ठीक है औ अब चेंज ऑफ मर्फॉलोजी ठीक है टेड़ पॉल और अडल्ट अब डिजीज क्या है ओवर सेक्रेशन टी-3 और टी-4 की वजह से ग्रेव डिजीज होगी ठीक है अब जो ग्रेव डिजीज ग्रेव डिजीज है वह एक्जो थालमिक गॉइटर है ठीक है यह अबनॉर्मल इसमें होती है ठीक है और इसमें बी-म-र बेजल मेटापोलिक डेट यह इंक्रीज होता है और जिसके वजह से अबनॉर्मल ग्रोथ होता है अब अंडर सेक्रेशन की वजह से क्रेटिनिजम और गॉइटर होगा ओवर सेक्रेशन की वजह से ग्रेव डिजीज होगी और rate केरा में लहाँ होती है कलिर का सकीन यैलो हो जाथ है अब काजने क्या असमें इंलारजमेंट होती है ओ dw फेड की मोडन डिपोजिशन होती है मभी वेट इंक्रीस होता थिक हिस कंडिशन को हम मार्ख मीक्जोडह ऊद्मा भी कहते हैं ठीक है मतलब puffing of hands and skin ठीक है body temperature reduce हो जाता है metabolism जो है body का वो भी reduce हो जाता है parathireoid gland ठीक है parathireoid gland release करता है hormone जिसको करते है parathirmone ठीक है blood में parathiremon release होता है उसके बाद parathiremon जो है parathiremon release होता है जब high concentration होती है CA plus level जो है blood में low होता है ठीक है फंक्शनिस का क्या है कि ये regulate करता है calcium plus ions को bones में ठीक है जो कि present होती है deposition of the CA plus ions in bones ठीक है उसके बाद disorders over secretion के वज़ा से जिज़ादा calcium ions है न वो out हो जाते हैं bones से ठीक है जिसकी वज़ा से cricket disease होती है ठीक है और under secretion की वज़ा से less calcium ion bone से निकलते हैं जिसकी वज़ा से tetany disease cause होती है पारा thyroid की location क्या होता है कि ये embedded होते हैं posterior part पे ठीक है और lateral lobes of thyroid gland ठीक है हार्मों रिजिस करते हैं पारा थार्मोन और इसके बाद function और का CA plus iron low level low level होता है इसका ठीक है उसके बाद paratharmon की production को increase करने करीए high level of calcium ions को release किया जाता है ठीक है under secretion क्या करेगी के drop in blood calcium ions ठीक है leads to muscular tetany ठीक है और over secretion progressive demineralization होती है और ये rickets के तरह सेम होता है नेक्स्ट माना टॉपिक है पैंक्रियास पैंक्रियास क्या है कि ये कंट्रोल करते हैं पिचुटरियो टॉपिक हार्मोन स्ट और CTH ये इनको कंट्रोल करते हैं ठीक है और ये respond करते हैं directly blood glucose में ठीक है अब पैंक्रियास की सबसे बड़ी पहचान ये है ठीक है वह हों पैंक्रियाटिक 10 करते हैं ठीक है इस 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 में आलफा सेल्स ग्लुकेज़न आ इसमें इसमें प्रोडियूस करते है टीक है कि ड़ल्यूससलीन को deal डिल्टा सैल्स टॉमयटा सैल्स More इनमें जो है आईलेट्स ओफ लेंगर हैंज को कलस्टर ओफ सेल्स भी कह जाता है इसमें पी सेल्स भी होते हैं ठीक है जो के इन्हिबिटर होते हैं समेटो स्टैटिन का अब इनमें जो अलफा और बीटा सेल्स हैं अलफा सेल्स हैं ठीक है ये लेस होते हैं ठीक है ये इल्डेल यह दोनों एंटागोनस्टिक हार्मोन में किया होता है अब गल्लो केईजिन होता है पांकिभी 2013 sub-acadis है ठीक है तो यह ग्लुकोज करेगा अब इसमें कनवर्जिन होती है ग्लाइकोजन की ग्लुकोज में ठीक है और मतलब कनवर्ड होते है प्रोटीन और फैट्स को ग्लुकोज में कनवर्ड किया जाता है ठीक है इसमें यह लेस यूटिलाइजेशन है ग्लुकोज की अब बीट कनवर्ट किया जाता है फैट्स और एसीड में ठेक है उसके बाद जो ज्यादा यूटिलाइजाशन होती है अब देख लेते हैं कि अगर जो गुलुकोज है या इंसुलिन कम या ज्यादा निकले तो उसकी विज़े से कॉन से डिसार्डर्स होते हैं अगर तो ओवर सेक्रेश होता है ब्लड में कि द्यूंड की इंकरीज मतलब ओवर सेक्रेशन के वज़े से जो गुलुकोज है ब्लड लेवल में वो डिक्रीज होता है ठीक है यह अफेक्ट करता है नर्वा सिस्टम और मसल्स को अब अंडर सेक्रेशन जब होगी इंसुलिन की तो हाइपर गलासीमिया होगा टीचिसमेंगらい को लेवल है वो इंकरीज होता है बलड में द्यूंडू ऑफ the coach होता है वो कम पज facilitate अश्बाएबल क्याइंट की आप सुनीन lews वोंगे टीक है थ्रूज स्वेट अग्यूड हो गींटिक स्वेरेशन होगी पाल जोउँ में मुसल्स में ठीक है वेट लोस होगा और मतलब यूरीनेशन का लेवल ज्यादा होगा ज्यादा नेक्स्ट है अड्रीनल अड्रीनल ग्लैंड ठीक है यह इसमें पेर ओफ ग्लैंड होते हैं ठीक है जो किड्नीज में प्रेजन्ट होती है ठीक है इसकी जो अड्रीनल है ठीक है इसमें दो पार्ट है मेडियूला और कॉर्टेक्स ठीक है जो मेडियूला है वो अंदर वाला पार्ट है और जो कॉर्टेक्स है वो बाहर वाला पार्ट है अब मेडियूला में दो हर्मोंज है अपिनेफरीन ठीक है और नोन अपिनेफरीन ठीक है वे और कोटेक्स में कोटिस्ल, कोटिकोक स्टिरोन, टिक है रिदारोटिस्टिरोन, all ऑर अंडरोजन नेक्स्ट, मेडिोला में एडरी ड्रीैंडलीन और नॉन एड्रीनलीन है इड्रीनलीन में एपिन एपिनफ्रीन भी कहते हैं कि वेजो डाइलेशन में ये काम आथा है ठीक है और ये डाइलेट करता है ब्लड वेजल खो स्केलीटन मसल्स में ठीक है और मौंगा ऑउपुट होती है मतलब açılब है बलड बलड आउपुट होता है ठीक है उसके बाद नोन अड्रीक लिंड जो है ठीक है इसको non-epine-friand भी कहते है ठीक है ये वेजो कंस्ट्रिक्शन में काम आता है और ये कंस्ट्रिक्ट करता है देखें अड्रीनलीन जो है वो डाइरेट करता है बलड वेजल्स को गट में ठीक है इसमें जो बलड वेजल्स है वो बलड इनपूट होती है हार्ट से अड्रीनलीन में input होती है heart से ठीक है sign synergy ठीक है मतलब अगर तो दोनों hormone work together करेंगे ठीक है तो इस type इस type of work is called as signer gate work ठीक है इनका role क्या होता है कि ये involve होते है blood pressure के control blood pressure को control करने में अब cortex में आ जाता है corticosterone ठीक है corticosterone को हम glucose steroid और mineral corticosteroid भी कहते हैं ठीक है यह maintain करते हैं glucose को blood में और regulate करते है Auetin को blood में अब courticos क्या है कि इसको हम कहते हैं glucose कोटिक prostrict sır का धिक है भी कहते हैं ठीक है यह राईस करता है glucose level blood में जीक है कैसे के Retail कीpes Con лож कि अपकर करके यह glucose level व्लाड में 건강 राइस करता है अब अल्डोस्टिरोन क्या है कि इसको हम मिनरल कॉर्टिकॉइड भी कहते हैं ठीक है यह कंजर्व करता है सोडियम आइन्स को अंड्रोजन क्या है कि यह एक्ट करता है ऐस टेस्टोस्टिरोन ठीक है और यह मेल और फीमेल दोनों में रिलीज होता है ठीक है सदेन होंगी ठीक है अगर तो किसी में कोई disorder हा ठीक है adrenal gland अक में ठीक है तो क्या होगा कर्या होगा कि एंट्रोजन जाता सिक्रीट होगा जिसके वज़ए से male characteristics develop होना शुरू हो जाइग है यह control करता है male secondary sex Αप könnte कर घेंट और ओर मिजा चाह वैँ आयाđ फे धिए क्रमाइंट और हुझा कर्माइंट क्यों डॉक इस पर चाहिए ंंडेसेंट कोड़ी नीचेश्ट उनसेट हर्माइंट भॉजेएक लुख जायन गुश्ग पीनाव में ृर्डू में नुट यहार्मौण ज्यू है वह बहुत ज्यादा वीक हो जाएंगे अब ओवर्ट सेग्रेशन क्या है के इसको कुषिंग कुषिंग डीससे मिकाते है ठीक है यह सक्रिशन कि वजह से होती है कांटेक्स हार्मोन की ओवर्ट सेग्रेशन की वज़े से ठीक है इसमें जो ब्लड को सोड़ि लैबल हमें वहाय होता है थेखि-ऐ और कंसेंट्रेशन होंगी आयनकी थीक और अविक बॉन्स को वीक करेगा नेकस्ट है गट पर जो है वर्कलियज करता है कॊस्ट जा थीध्य नियुकस सटमक टीचप को मॉकस स्टो क् frontline वो ओर रिलीस्ट होता है डियोडीनम वॉल लाइनिं़ से ठीक है अब जो गेस्तृीन है उसकी सीक्रीशन जो है वह इस古 एंडर फेसी नित पेद़् हेजून अब केर्टीक पर्टीन कि सोड़ीजों कि गैस्ट्रिक जूस को ठीक है और जो सिक्रीटिन है यह स्टीमुलेट होता है ताकि सिक्रीट किया जा सके पैंक्रियाटिक जूस को गैस्ट्रीन जो है वो गैस्ट्रिक जूस सिक्रीट करता है और जो सिक्रीटिन है वो पैंक्रियाटिक जूस को स्टीमुलेट मतलब रिलीस कर प्राइमरी फॉलिकल सेल्स टिक है जिसको हम ग्रैफियन फॉलिकल सेल्स भी कहते हैं ठीक है और इसमें टिफिल्पमेंट होती है प्राइमरी फॉलिकल फॉलिकल रिफिल्स सेल्स है पॉजिटीव फीदबेक मैकनिजम की यह तो तो का तो इंक्रीज उसकी वेचे से क्या होगा कि इंक्रीज लेवल होगा एल एच का ठीक है लूटिनाइजिंग हर्मोन का अब जो है टेस्ट टेस्ट ठीक है इसमें टेस्ट में क्या होता है कि यह बी टू इन नंबर होते हैं ठीक है और यह होते हैं हैं आउट साइड दे बाड क्पर्टीचन होती है ठीक है मतलब in between semi-infrastribule और इन में in tristial cells भी है ठीक है जिन को कंट्रोल करते हैं मतलब जिनको the control है complete pregnancy में ठीक है उसके बाद यह stop करते है further ovulation process को ठीक है जिसको मतलब बर्थ पिल भी कहा जाता है अब इनका function क्या होता है कि यह formation करते है आसके सरुट करते हैं मेल सकेंडरी सेक्स क्रैक्टरिक्टिक स्कों में अब केस्ट्रेटिडर मेल क्या है जिसमें मेल भूपा फैल हो जाए उपना सकेंडरी इन दूप सेक्नरिक रेक्टरी क्रैक्टर्वAK2 and his body tend more ठीक है अब इस ओवरी ओवरी इस्ट्रोजन मतलब क्या है next है feedback mechanism ठीक है यह एक controlling mechanism है ठीक है और यह interaction की type है ठीक है यह itself control करता है ठीक है कैसे reactions से ठीक है मतलब itself controlled by the product of reactions it is controlling ठीक है जो your reaction ही control करता है वो in mother control करता है उसके बाद इसमें दो ताइपस है positive feedback and negative feedback ठीक है जो positive feedback है वो change occur होटा है आbs मतलब था के चेन्च कर टूड़र diet deviation ठीक है defensive character करने के लिए change occur होता था है by enhancing it with positive feedback ठीक है और इसमें change negative में change När कर होता है to control the deviation by depressing it with negative feedback ठीक है इसमें positive feedback में जो response है वो non homostatic है ठीक है और जो negative feedback में response है वो homostatic है ठीक है next है इसमें के मतलब positive feedback है वो rare होता है healthy individuals में ठीक है और जो end product है speeds up करता है speed up करता है इसकी production को अब जो negative feedback में जो ये ज्यादा होता है healthy individuals में negative feedback ठीक है और ये end product जो है वो inhibit करता है या stimulate करता है इसकी production को हम इसमें example भी समय लेते हैं कि जो response है वो same है original stimulus की तरह ठीक है और जो है second में जो है response जो है negative feedback में है जो response है वो opposite है original stimulus की तरह ठीक है अब जो positive है उसमें direct of effector response है ठीक है और negative feedback में inverse effective factors response है example positive में है child birth blood clotting या fruit ripening child birth में क्या होता है कि head of the जो बीबी है वो पुश्किया जाता है अगेंस्ट सर्विक्स में ठीक है अब जो नर्वर इंपॉल्स होती है सर्विक्स से वो transmitted की जाती है transmitted की जाती है ब्रेन तक ठीक है अब जो ब्रेन third step इसका क्या है कि जो ब्रेन है वो स्टीमूलेट करता है यूट्राइन contraction जो oxytocin stimulate किया जाता है वो यूट्राइन contraction में stimulate किया जाता है और पुश्क करता है बेबी को ट्वर्ट सर्विक्स ठीक है अब negative feedback में क्या होता है कि इसमें inverse effective response है ठीक है इसमें इसमें यह है example इसकी है regulation of body temperature blood pressure यह fluid content की इसमें stimulus क्या है कि जो राइजिंग blood glucose level है ठीक है अब second is क्या होगा step के जो high blood glucose level है ना वो detached detect किया जाता है ठीक है बाइ इंसुलीन secreting cells of pancreas ठीक है third में क्या होगा कि जो pancreas secret करेगा hormone insulin ठीक है यह cause करेगा live cell to take up glucose और store करेगा इसको glycogen की फॉर्म में ठीक है अब fourth step इसका क्या है कि ज़्यादा body cells होंगे ठीक है वो भी मतलब ज्यादा glucose लेंगे ठीक है अब नागरी फीड़ में क्या होगा कि ऐसा body cell take up glucose level बादा बोड़ी cell जब glucose level को लेगा ठीक है तो जो glucose होगा blood decline में ठीक है और insulin में insulin की release जो है वो stop हो जाएगी ठीक है अब sixth और इसका लास्ट step क्या होगा कि homeostatic में यह वापिस चला जाएगा जो returning to homeostatic blood glucose level next फिर inverse होगा stimulus blood glucose level rise होगा फिर अगें से यह सारा step होगा सारा process negative feedback की एक और example समझ लेते हैं ठीक है कि जो glucose हमारी body में low होगा ठीक है second step क्या होगा कि जो alpha cells होंगे eyelids of longer hands के ठीक है वो secret करेंगे glucagon glucagen ठीक है अब third step क्या होगा कि यह जो hormone है वो fit करेगा fit करेगा जाकि अपने आपको receptor sites पे ठीक है surface membrane और activate करेगा enzyme को अब जो enzyme convert करेगा glycogen को glucose में ठीक है अब जब conversion होगी तो fifth step क्या है कि blood glucose level rise होगा ठीक है अब जब blood glucose level rise होगा तो stop करेंगे releasing glucose glucose को stop मलब इसके रिलीज को glucose को stop कर देंगे इधर negative feedback टॉपिक है comparison of nervous coordination and chemical coordination अब इन दोने के परे similarities देख लेते हैं एक जो nervous system है और chemical coordination है वो दोनों synthesize करते हैं chemical messenger को जो both release करते हैं chemical को extra cellular space में और दोनों help करते हैं coordination में जो nervous coordination और chemical coordination in my similarities यह हैं कि यह दोनों response करते हैं stimuli को और यह दोनों homeostatic हैं functions में अब इनकी differences देख लेते हैं differences में पहले nervous coordination में हैं इन में types of cell first heading आएगी ठीक है types of cell में क्या होगा कि इन में neurons हैं ठीक है जैसे sensory neuron है associative motor neuron ठीक है यह basic unit है structure के और functions के और इनमें नीरोग्लियल cell जैसे nutrition और protection प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं नीरोग्लियल cell भी present है next distance from target second heading है इसकी nervous coordination में कि जो chemical produced होता है neuron से ठीक है वो act करता है मतलब by neuron ending act करता है जहां वो produce किया जाता है for example जैसे acetylcholine अब third इसके heading है response of cells अब जो nervous coordination है इसमें क्या है कि जो neuron release होते है transmitters में ठीक है neuron release करता है neurotransmitters one मतलब एक यह small group of cells में अब इसकी time of time for response यह है कि इसमें immediate effect हो होता है nervous coordination में immediate effect हो होता है अब nature of signals क्या है कि इसमें nervous coordination में electrical signals है ठीक है speed of response nervous coordination में faster और rapid है अब nervous coordination में जो life है chemicals की जो chemicals है वो short lived है और यह easily broken down मतलब shortly इनको broken down किया जा सकता है ठीक है इन में seven heading है सबस्क्राइब है type of cells के इसमें कौन से cells है ठीक है distance from target ठीक है इसमें response है cells का time for response immediate effect शो करता है nature क्या है इनकी electrical signals है इसमें speed क्या है faster और rapid है life of chemicals क्या है कि जो chemicals है वो short lived है उसके बाद chemical coordination आ जाता है इसमे types of cells है इसमें जो hormone producing cells है ठीक है वो included है नियूरो सिक्रेटरी cells जैसे hypothalamus में है ठीक है ये unit है structure और इसके function के अब next heading है distance from target के जो chemical produced होते हैं वो transported के जाते हैं blood से target cells की तरफ for example anti-duretic hormone next is third इसकी heading है response of cells में हार्मोंस मतलब इसमें few seconds लेता है response करने के लिए ठीक है फूर्थ इसकी heading है time for response के इसमें भी immediate effect है ठीक है जैसे for example insulin लेकिन मतलब mostly इसको delay किया जाता है या इसके prolong effect होते हैं जैसे जी एच ग्रोथ hormone ठीक है अब इसकी nature of signal कों से है chemical stimulation है इसमें ठीक है इसके बाद इसकी speed क्या है कि इसकी बहुत जादा तीज speed नहीं है prolonged effect है इसमें ठीक है और जो chemicals हैं वो remain active रहते हैं longer duration के लिए action के लिए अब इन दोरों में डिफरेंस बहुत जादा important long question है ठीक है और यह आपने देहान से करना है देखें एक दफर पर से सुन लेकि जो डिफरेंस है वो नर्वस केमिकल कोडिनेशन में क्या है और नर्वस कोडिनेशन में नियूरोंस है sensory associative motor यह basic unit है structural function का नियूरोगलियल सेल ठीक है chemical immediate effect है दोनों का ठीक है निजर ओफ सिगनल नर्वस सिस्टम में electrical signal है और chemical coordination में chemical stimulation है speed क्या है नर्वस सिस्टम की faster और rapid है chemical coordination की very rapid नहीं है और prolonged effect है life क्या है chemicals की नर्वस सिस्टम में के जो chemicals है वो short lift है ठीक है और ब्रोक मतलब easy link को break किया जा सकते है और जो chemical coordination है और active रहते हैं longer duration में action के लिए next हमारा topic है behavior behavior इसकी definition क्या है behavior is the response of an animal due to stimuli stimuli के वज़े से किसी भी जानदार का ठीक है response अब इसमें types of behavior है innate behavior and learning behavior सबसे पहले देख लेते हैं innate behavior innate behavior क्या होता है यह collection है responses के ठीक है जो के predetermined होते है by inheritance ठीक है of specific nerves और cytoplasmic pathways in multicellular और unicellular organisms में ठीक है it is built in pathway ठीक है यह पिदाईशी तोर पर होते है it is built in pathway ठीक है जो एक given stimulus है ना वो produce करता है invariably same response मतलब इसमें इसमेंपल है कि all plant behavior is innate ठीक है behavior जो है वो develop होता है और refined होता है over many generations में काफ़ जादा generations में जो behavior है वो develop होता है और refined होता है अब इसकी primary significance क्या है कि यह survival value है एक species के लिए ठीक है economy है nerve pathway के लिए ठीक है इसमें कोई demand नहीं है higher center of nervous system की कोई demand नहीं है अब इसमें है types of innate behavior इसमें है orientation और reflexes and instincts orientation में देख लेते हैं kinesis kinesis यह है कि यह एक ऐसा behavior है जिसमें एक organism change करता है अपनी movement को non-directional way में जैसे speeding up मतलब speed तेज करना या slow करना ठीक है response के दुरान for example जैसे जो पिल बग है वो reach करते है moist area को ठीक है जो के उनकी required है उनकी जिन्दगी के लिए अब जो बी टैक्स है टैक्स है सेकेंड इसके टाइप orientation की टैक्स है यह directional movement में move करते है ठीक है तो मदब positive taxes है ठीक है यह directional movement से away move करते है यह negative taxes है stimulus की ठीक है reflexes और instincts में क्या है reflexes जो है यह reflex जो है यह automatic involuntary response है और bright light में जो pupil है वो contract करेगा ठीक है तो हम सही तरीक से देखनी पड़ेंगे ठीक है यह unlearned inherited यह fixed pattern होता है response का इसमें biological rhythm होते है territorial behaviors होते है ठीक है courtship होती है ठीक है जिनसी मिलाव के लिए mile करना ठीक है उसके बाद इसमें होता है meeting होती है ठीक है जिसमें जिनसी मिलाव होते है aggression होता है ठीक है शदीद गुसा और इसके बाद altruism होती है कि मतलब दूसरों की मदद करना ठीक है उसके बाद social hierarchies समाजी दर्जाबंदी होती है ठीक है और social organization समाजी गिरोह बंदी होती है next इसमें है instincts and learning ठीक है इसमें darwin का work है ठीक है 1859 में darwin ने work किया था इसमें definition है instinct की के complex reflexes made up of units ठीक है compatible with mechanism of inheritance and product of natural selection evolved together with other aspects of life ठीक है इसमें जो complex reflexes है units से मिलके बने होते हैं ठीक है जो के compatible होते हैं inheritance के लिए ठीक है और natural selection के लिए वो evolved होते हैं other aspects of life में ठीक है जो instinct behavior है ठीक है ये एक part है is part of one's inherited structure by which individual response to particular stimulus ठीक है ये एक part है किसी का inherited structure के साथ ठीक है जिसमें individual response करता है particular stimulus इसमें जो response है वो similar है हर member के हर species की member में ठीक है जैसे walking, moving, running और eating ठीक है इसमें production होती है hormones की ठीक है और production होती है saliva की to see the food उसके बाद जो early ethologist थे ठीक है वो किया था ठीक है उसके बाद इनके बाद में था कि जो animal से है वो response करते है instinctively ठीक है complex stimuli को जिसको हम science stimuli भी कहते हैं ठीक है science stimulus क्या होता है कि ये release होता है ठीक है और ये essential feature होता है stimulus का जो के necessary होता है ताके response को produce किया जा सके अब male में three spinned stickle back fish के पास red belly है breeding season के लिए ठीक है ये एक science stimulus है जो के elicit करता है aggression को territorial male के में ठीक है instinct जो instincts होते हैं वो necessary होते है survival के लिए अब female diggy wasp amophilia amophilia adrianzi ठीक है ये instinct जो है वो important है animals के लिए ठीक है with short life span ठीक है with little or no parental care ठीक है ये जो instinct है ये important है animals के लिए जिनकी life short होती है ठीक है short life lifespan होता है ठीक है जिनकी मतलब कोई parental care नहीं होती जैसे for example जो female digger wasp है वो prepare करती है nest को ठीक है अंडे ले करती है lays egg on them ठीक है उसके बाद nest को close कर देती है अब ये सारा काम करने के बाद वो खुद मर जाती है अब जो लार्वा होता है वो emerge होता है eggs से ठीक है due to instinct of digger wasp ठीक है जो caterpillar है वो science stimulus ठीक है यहां करते है close उमीद है कि आप सब को समझाई होगी ठीक है इसका remaining part इंशालला next video में cover करेंगे तब तक अपना ख्यार रखेंगे